So hello guys and welcome to my new video. और आज की इस वीडियो पर मैं आपको free fire में Br rank की सोलो की कुछ ऐसी टिप्स दूंगा जिससे आप लोग अपना ज़्यादा तक मतलब अगर आप दो मैचेस खेलते हो तो दो में से आपका एक मैच बूया लगना है, वरना आपका कम से कम अगर आप पाँच मैचेस खेलते हो तो पाँच में से आपके दो मैचेस को बूया लगाना ही होगा। और इस वीडियो के बाद आपके साथ कुछ ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा, कैरेक्टर स्किल और गन्स के बारे में बताऊंगा कि अगर आप उन गन्स को और वो वाली कैरेक्टर स्किल्स को यूज़ करते हो तो आप लोगों का बूया एकदम आसानी से हो जाएगा बिना किसी दिक्कत के। और अगर आप लोगों के पास गन स्किन नहीं है, आप लोग नॉन टॉप अप प्लेयर्स हो, तो भी मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों को कौन सी गन्स यूज़ करनी चाहिए। तो चलिए यहाँ पर से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो मैं ज़्यादातर टाइम उतरते ही सीधे मैं अपने सीक्रेट क्लू में उतरा। और आपको लोड आउट में हमेशा सीक्रेट क्लू रखना है सोलो वाले मैचेस पर। स्क्वाड और डुओ का मुझे पता नहीं, लेकिन सोलो पर आप लोगों को ये रखना है। और ऊपर मैं इसलिए देख रहा था क्योंकि यहाँ पर कभी भी कोई भी बंदा उतर सकता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये बंदा जैसे ही कूदा मैंने जल्दी से इसको नॉकआउट कर दिया यहीं पर ही। और लगता है इसका दूसरा रिवाइव था, तो यहाँ पर मैंने इसको जल्दी से फिनिश कर दिया। उसके बाद मैं यहाँ लूटने लग गया। और मैं आपको अभी कैरेक्टर स्किल्स बताता हूँ जो मैं खुद प्रीफर करता हूँ सोलो के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैं पहला कैरेक्टर तो एक्टिव स्किल में के कैरेक्टर यूज़ करता हूँ, उसके साथ है नैरी कैरेक्टर, क्योंकि अगर सामने सोलो में आपके पास कोई एम सिक्सटी वाला बंदा आ गया आपके अपोनेंट में तो गाइज़ आप लोगों का बूया करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। तो आप लोगों को नैरी कैरेक्टर बहुत ज़रूरी है रखना। और साथ में जो तीसरी वाली स्किल है वो है लिक्विटा। सो हाँ लिक्विटा है। और लिक्विटा आपको 50 एच पी एक्स्ट्रा देगा टू किल्स में। अगर आप वन किल मारते हो तो 25 देगा और सेकंड किल मारते हो तो 25 और देगा, टोटल 50 एच पी हो जाएगी। और अगर आप वो वेस्ट एच पी बूस्टर को भी यूज़ करोगे तो आपकी टोटल एच पी हो जाएगी 280 की। और इससे आपको गाइस 80 एच पी एक्स्ट्रा मिल रही है। और यहाँ पर उतरते ही जब आपका टाइमर चल रहा होता है रिवाइव होने का, तो बहुत सारे बंदे सोचते हैं हम लोग रिवाइव हो जाएंगे और वो लोग पीक क्लॉक टावर या ब्लू जोन चले जाते हैं, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की प्लेस हो जाती है, क्योंकि अगर आप एक बार वहाँ पे मर गए एक या दो किल मारने के बाद, या किसी किसी मैच में आप लोग सर्वाइव कर जाते हो, लेकिन ज़्यादातर टाइम हम लोग मर जाते हैं क्योंकि आगे पीछे से कोई ना कोई बंदा हमको मार ही देता है। और यहाँ पर उसके बाद जब आप दोबारा से लैंड करते हो नीचे दूसरी जगह में, तो या तो वहाँ पर कोई और बंदा पहले से ही रिस्पॉन होके बैठा होता है, या फिर वहाँ पर आपको लूट नहीं मिलती और आपके पास शॉर्ट रेंज गन नहीं होती या लॉन्ग रेंज मिल जाती है आपको सिर्फ। और अगर उसके बाद आपके सामने कोई बंदा आ जाता है तो आप लोग उसको फिनिश नहीं कर पाते हो। तो उसके लिए भी गाइज आप लोगों को एकदम सीक्रेट क्लू के पास ही जाना है। जहाँ सीक्रेट क्लू है उसके पास ही कूदो। सीक्रेट क्लू को सबसे पहले ओपन करो मैच स्टार्ट होते ही, उसके बाद अपनी गन्स को लूटो। एंड यहाँ पर अभी तो यहाँ पर मैंने टोटल टू किल्स कर दिए हैं और अभी मेरे पे फोर्टीन हंड्रेड टोकन्स है, तो यहाँ पर मुझे एम टेन भी मिल चुकी है। तो मैं जल्दी से एम टेन निकाल देता हूँ यहाँ से। और यहाँ पर मैं इन दोनों को मैक्स कर दूंगा क्योंकि जो सीक्रेट क्लू होता है उससे हमको एक बार में सिक्स हंड्रेड टोकन्स मिल जाते हैं।
तो यहाँ पर फाइनली मैंने 1800 टोकन्स को कलेक्ट कर दिया है और जल्दी से मैं इन सारे टोकन्स की चिप्स खरीदूंगा क्योंकि मुझे टोटल 6 चिप चाहिए जिनका कॉस्ट होगा 1800 टोकन्स। और उसके बाद मैं सीधे किल करने निकल जाऊंगा। और आप लोगों को कार हमेशा यूज़ करनी है। लास्ट जोन में आपको पता होगा, अगर आपने सोलो के एक या दो मैच भी खेले होंगे तो आपको पता चल गया होगा लास्ट जोन में कितने सारे मॉन्स्टर ट्रक, बाइक या फिर ये जो ब्लू वाली गाड़ी है और वो स्पोर्ट्स कार चलती होंगी हर जगह। तो आप लोगों पे गाड़ी होनी चाहिए, वरना वो लोग आपको गाइस बिल्कुल नहीं सर्वाइव करने देंगे। और साथ में मॉन्स्टर ट्रक का एयर ड्रॉप तो आपको मिल जाएगा, अगर आप लोग सीक्रेट क्लू लाते हो तो आपको लेवल 2 में मॉन्स्टर ट्रक का एयर ड्रॉप मिलेगा। तो यहाँ पर मुझे मिल चुके हैं दो बंदे, लेकिन मैं इनमें से जो ब्लू वाली गाड़ी है इस वाले बंदे के पीछे जाता हूँ और मैं इसकी गाड़ी फोड़ने का भी ट्राई करता हूँ, लेकिन पता नहीं इसकी गाड़ी थोड़ी बहुत डैमेज हो जाती है, लेकिन पता नहीं इसमें आग क्यों नहीं लगती है। उसके बाद मैं थोड़ा सा आगे जाके इसकी पूरी गाड़ी में आग लगा देता हूँ स्कोप डाल के। एंड उसके बाद मैं इस बंदे के ऊपर जल्दी से रश करने जाता हूँ, लेकिन ये बंदा पीछे से कहीं पे भाग जाता है। और उसके बाद मैं अपना होमर कैरेक्टर यूज़ नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे पास मोको कैरेक्टर है नहीं, तो मुझे इस बंदे की लोकेशन भी पता नहीं चलेगी। तो यहाँ पर मैं पीछे से जल्दी से सामने ड्रॉप के पास चले जाता हूँ, जिससे कि मैं वहाँ थोड़ा बहुत लूट कर सकूँ, क्योंकि वहाँ एक बंदे का लूट बॉक्स पड़ा था, शायद वहाँ दो बंदों के लूट बॉक्स थे। तो जल्दी से वहाँ लूट करेंगे। उसके बाद गाइस हम लोग चलेंगे सीधा जोन के अंदर। और जोन कवर करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताऊंगा जोन कवर करना क्यों इंपॉर्टेंट है। आपको इस मैच के बीच में पता चल जाएगा कि जोन कवर सबसे पहले जोन कवर होनी चाहिए, उसके बाद आपको फाइट लेना चाहिए। और यहाँ पर उसके बाद पता नहीं कहाँ से एक बंदा आ जाता है, मुझे बाइक से ठोक देता है, लेकिन मेरी उतनी हेल्थ नहीं जाती क्योंकि बाइक का डैमेज कम होता है। और उसके बाद मैं यहाँ से निकल जाता हूँ मेरे जोन की तरफ को, मेरी जो स्पोर्ट्स कार है इसमें बैठ के। और यहाँ पर मेरे पास काफ़ी सारे सुपर मेडिक किट होते हैं और आपको सुपर मेडिक किट अपने पास रखने होते हैं। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ काफ़ी, मतलब जोन के बाहर आ चुका हूँ मैं। और अभी यहाँ पर मुझे ऊपर से फायरिंग करने की आवाज़ आ रही थी क्योंकि एक बंदा साइलेंसर यूज़ कर रहा था और यहाँ पर एक और बंदा आ गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये बंदा किल के चक्कर में, आप देखना मैं इसको कैसे मारता हूँ। तो यहाँ से मैंने इसकी ग्लू तोड़ी और यहाँ एक बंदा नॉक हो गया था, लेकिन ये बंदा देखो किल के चक्कर में अपना मतलब अपने आप को ही गंवा गया, मतलब वो खुद ही नॉक हो गया एक किल के चक्कर में, वो खुद ही मर गया। और यहाँ पीछे से एक और बंदा फायर कर रहा था एल शेप से मुझे, तो मैं यहाँ जल्दी से पीछे पत्थर के पीछे कवर ले लेता हूँ। और आपको एकदम सेफ खेलना है, जैसे आप लोग देख सकते हो मे-, मेरे पे स्कैनर है, इसलिए अभी मैं गाड़ी से बाहर निकला हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मेरे आसपास और कोई बंदा है नहीं शॉर्ट रेंज में, वरना मैं गाड़ी चलाते रहता हूँ। मतलब जब तक छोटी जोन नहीं हो जाती, जब तक 7 या फिर 5 प्लेयर्स अलाइव नहीं होते, तब तक मैं गाड़ी यूज़ ही करते रहता हूँ। और अभी आप देख सकते हो मेरे पास 3 किल हो रखे हैं। आपको मतलब आधा मैच कैंपिंग करना है और लास्ट वाली जोन में आपको फाइट लेनी है, क्योंकि अगर आप लोग टॉप 3 में पहुंच गए तो उसमें से आपको एक किल तो मिलना है, इतना पक्का है। और अभी आप देख रहे हैं जो पीछे से बंदा आ रहा है, मैं आपसे क्यों बोल रहा था कि जोन में पहले जोन कवर करो उसके बाद फाइट लेना। ये बंदे को देखो, ये बंदे ने पहले फाइट ली, उसके बाद ये मॉन्स्टर ट्रक वाले को भी इसकी लोकेशन पता चल गई और मुझे भी पता चल गई।
तो उसके बाद हम लोग इसको जोन में आने इतनी आसानी से थोड़ी ना देंगे, तो ये बड़ी मुश्किल से जोन में पहुंचा, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा डैमेज था। उसके बाद मैंने इसको दो गोली मारते ही फिनिश कर दिया यहाँ पर। और इसलिए मैं आपको बोलता हूँ, एक तो ये जोन काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है, तो ये सिंगल शॉट का मतलब लगभग दस तक का डैमेज कर देती है एक सेकंड में। और उसके बाद मैं यहाँ पर आ जाता हूँ थोड़ा पीछे अपनी कैंपिंग करने के लिए, लेकिन यहाँ पीछे साइड से एक बंदा आ रहा होता है मुझे मारने के लिए। और अगर मैं आपको यहाँ पर बेस्ट गन स्किन बताना भूल गया था मैं आपको, तो गन स्किन्स की बात अगर मैं करूँ, मेरे पास तो यहाँ पर टाइटन स्कार इंक्यूबेटर की टॉप वाली और एम टेन है ईवो मैक्स, तो मैं इन दोनों को यूज़ करता हूँ और मैं इन दोनों की रैंकिंग में आना चाहता हूँ। लेकिन अगर आपके पास किसी गन की स्किन नहीं है या फिर है भी तो फ्री वाली है जो भी फ्री में मिलती है, तो आप लोगों के लिए शॉर्ट रेंज के लिए बेस्ट गन बता रहा हूँ, बिजॉन और एक ट्रोगन हो गई। इन दोनों के अलावा और कोई गन है नहीं जो आप लोग यूज़ कर सकते हो। और अगर आप लोगों को हेडशॉट मारना आता है तो फिर आप लोग बिजॉन को यूज़ करो या फिर आप लोग यूएमपी भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं प्रीफर करता हूँ आप लोग बिजॉन और ट्रोगन को यूज़ करा करो। और लॉन्ग रेंज में बेस्ट गन होती है ग्रोजा। अगर आपको ग्रोजा एक्स मिल गई तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, वरना आप लोग ग्रोजा यूज़ करो या फिर एस वी डी यूज़ कर सकते हो, लेकिन एस वी डी मुझे उतना अच्छा नहीं लगता, तो आप लोग ग्रोजा यूज़ करो। और साथ में अगर आपको और कोई गन यूज़ करनी है तो स्नाइपर यूज़ करो, क्योंकि ग्रोजा और स्नाइपर के अलावा और कोई गन ऐसी नहीं है जो बिना गन स्किन के आप लोगों को बेस्ट डैमेज देगी, वरना सारी गन की स्किन आपको चाहिए होगी अगर आप लोगों को और कोई गन यूज़ करनी है। और उसके बाद मुझे यहाँ पर ये लास्ट वाले बंदे की लोकेशन पता नहीं होती है, तो मैं यहाँ पर पता नहीं कहीं पर भी ग्रेनेड फेंकने लग जाता हूँ, लेकिन लास्ट में ये बंदा इस वाले घर से बाहर निकल जाता है और मैं इसको मारने का पूरा ट्राई करता हूँ। और मेरे पास एक एडवांटेज होता है, क्योंकि जब ये बंदा इस टाइम फायर करता है तो मुझे पता चल जाता है इस बंदे के पास यूएमपी है। और उसके बाद मुझे आराम से पता चल जाता है कि ये मैच मुझे ही निकालना है, तो मैं यहाँ पर शॉर्ट रेंज का वेट करता हूँ। और यहाँ देख सकते हो बंदा मेरी दो गोली में नॉक हो गया। और उसके बाद जल्दी से मैंने इसको फिनिश करके बूया ले लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले ही मेरे थ्री किल थे, लेकिन अचानक से आप लोग देख सकते हो, आपको पता भी नहीं चला होगा मेरे सेवन किल्स कब हो गए। तो आपको किल के ऊपर ध्यान नहीं देना, आपको बस बूया के ऊपर फोकस करना है। तो गाइज़ यहाँ पर फाइनली मेरी मास्टर लीग हो चुकी है और अभी मैं आपको मेरी मैचेस की हिस्ट्री भी दिखाऊंगा, लेकिन अभी आप लोग मेरा स्कोर देख सकते हो सिक्स थाउजेंड टेन का स्कोर मेरा है। और साथ में GRANDMASTER के लिए मुझे चाहिए सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड इलेवन और ये स्कोर धीरे धीरे बढ़ता रहेगा, रोज़ शायद ये फोर हंड्रेड या फिर फाइव हंड्रेड तक का इंक्रीज़ होता होगा। और यहाँ पर मैं मैच हिस्ट्री की बात करूँ तो यहाँ पर मेरे फ्रेंड्स भी मेरे अकाउंट से खेलते हैं, तो वो लोग ज़्यादा तक बूया कर ही नहीं पाते, मतलब टेन में से एक या फिर दो मैच बूया करेंगे। और यहाँ फ़िलहाल के लिए पूरी हिस्ट्री मेरी है, आप लोग देख सकते हो मैंने टेन मैचेस खेले हैं और लगभग टेन या फिर ट्वेल्व मैचेस खेले हैं, और एक में थ्री की स्ट्रीक है और बाकी दूसरे में भी थ्री की स्ट्रीक है। और उसके बाद अभी मेरा एक और बूया है। और गाइस अगर आप लोगों को मेरे साथ खेलना है तो आप लोग मेरा guild ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप Br rank में अच्छा परफॉर्म करोगे तो मैं आपके साथ बी आर में पुश करना, मैं आपके साथ बी आर में पुश करूँगा। तो आप लोगों को बस अच्छा खासा खेलना है और ग्लोरी की रिक्वायरमेंट है, मतलब आप लोगों को पर वीक में वन थाउजेंड की ग्लोरी देनी है। guild ID आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अगर मेरा guild कभी आपको फुल दिख गया तो आप लोग मेरा Discord server ज्वाइन कर सकते हो और वहाँ मुझसे बोल सकते हो कि आप लोगों को मेरे guild में आना है, आप लोग ग्लोरी दोगे तो मैं guild में से एक जो भी ऑफलाइन बंदा होगा या फिर जिसकी कम ग्लोरी होगी उसको निकाल के आप लोगों को इन्वाइट कर दूंगा। तो guild discord का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो गाइज़ आप I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।
I'm fucked up.